अलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज अपने एकसल का टुवेल्थ वाला पार्ट देखने वाले हैं इस पार्ट में हम सीखेंगे कि आपको ड्रापडाउन लिस्ट कैसे बनाते हैं ड्रापडाउन लिस्ट क्या होती है आपने पिछली वीडियो सारी देखी होगी अब क्या नए फार्मूले जो यूज होंगे फ्रेंड्स उसमें क्राइटेरिया और लोक अफ वेल्यू ये सारी हमको जरूत पढ़ने वाली है इसके लिए हमको क्या ड्रॉपडाउन लेश्ट बनानी पड़ेगी जिससे आसान काम होगा फ्रेंड्स तो चली हम सीखते हैं और प असानी से जॉब पा सकते हैं आज की सारी जॉब्स जो है कंपीटर से रिलेटेड वर्क है वो सारा एकसल बेस ही हो रहा है तो प्लीज प्री में देख सकते हैं और सीख सकते हैं और अपने परिवार फेमेली को भी सीखा सकते हैं फ्रेंड्स प्लीज लाइक और तरगा है हम इसको highlight कर लेते पहले friends एक color से highlight किया अब हमें यह जो name वाली list है हम चाहते हैं कि यह sale के अंदर एक pop-up menu बन जाए और उसके अंदर हमारा सारे नाम यहां पर हमको show करने लगे इस sale में तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा data वाली टेप में जाएंगे friends डाटा वाली टेप में जाने हैं ओफर देखो home tape लिखा ऐसा ही है data वाली टेप पर हम click करेंगे जैसे हैं क्लिक करते हैं आपको data validation वाला option मिलेगा आपको एक setting मिले कि allow लिखा है आपको नीचे एक list का option मिलेगा आपको source पुछेगा कि आपको कहां से list बनानी है तो आप जैसे ही इसको क्लिक करोगे friends तो यह आपको list पुछेगा कि किसकी drop down list बनानी है तो हम यह name जो है इनको select कर लेंगे यह वाले column को हम select कर लेंगे और इसको cross कर देंगे अब देख सकते हो यहाँ पर जो sale address है वो आ चुका है और जैसे हम इसको okay करेंगे friends आपकी यहाँ पर देखो एक arrow आ गया है pop up का इसको हम जैसे ही click करेंगे यह हमको show करेगा friends कि यह जो हमारी यहाँ पर इस column first column में जो name वाले column में जो नाम लिखेते हैं उस सारे name यहाँ आपको available हो जाएंगे इसाई पाटिदार सोमय पाटिदार कवीता ऐसे ही सारे नाम हैं आपको मिल जाएंगे friends जिसमें आप आसानी से इसको use कर सकते हो क्योंकि यह friends आगले formula में use होने वाला है तो आप इसको बहतर तरीके से सीख ले friends ताकि आपको कोई problem नहीं हो I hope आपने कुछ नहीं सीखा होग please like and subscribe my channel thanks for watching